तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों की एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम को फिक्स करने वाला हूं। आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी कोई एक non rooted Android device user अपने फ़ोन में game guardian चलाना चाहता है तो वो क्या करता है, वो कोई भी parallel space को डाउनलोड करता है, चाहे वो मेरी वीडियो से देख करके डाउनलोड करे या किसी और की वीडियो से। वैसे मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है, आप लोग यहाँ पे देख पाओगे, ठीक है। उसने डाउनलोड कर लिया parallel space. अब क्या करता है, वो game guardian को उसके अंदर क्लोन करता है। game guardian तो चलो क्लोन होने के बाद बहुत ही अच्छे से चलने लगता है, बट जब वो आदमी कोई भी गेम को उसके अंदर क्लोन करता है, कोई भी गेम में कौन से गेम आते हैं, ऐसे गेम्स जो काफी बड़े हैं, मतलब उन गेम के अंदर भाई आपको एक एक्स्ट्रा डाटा या फिर एक एक्स्ट्रा OBB की जरूरत होती है। ऐसे गेम्स को जब वो उसके अंदर क्लोन करता है तब वो गेम्स चल नहीं पाते हैं। क्यों नहीं चल पाते हैं? क्योंकि देखो भाई, उन गेम्स को चलाने के लिए आपको डाटा और OBB की ज़रूरत है, बट क्योंकि वो जो virtual space है वहाँ पे आप लोगों को पता नहीं होता कि भाई मैं इसके अंदर डाटा और OBB को कैसे डालूं, तो आप लोग सिंपल से APK को क्लोन कर देते हो और APK को क्लोन करने के बाद आप उस गेम को स्टार्ट करने की कोशिश करते हो और वो गेम आपका रन नहीं हो पाता। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे कि कोई भी virtual space हो, बेसिकली मैं अपने ही दिए हुए virtual space के ऊपर टेस्ट करने वाला हूं। यहाँ पे देख सकते हैं, इस वाली वीडियो से मैंने सारे virtual space को डाउनलोड कर लिया है। टोटल 5 virtual space हैं। आपको टाइम स्टैम्प मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में, वहां से जाकर के आप उन सारे पांचों virtual space की टाइम स्टैम्प के ऊपर जाकर के उनके प्रोसेस को देख सकते हो। मैं आपको सारे के सारे virtual space में बताऊंगा कि कैसे आपको डाटा और OBB को इंपोर्ट करना है और क्या ज़रूरी सेटिंग्स हैं जो आपको करनी होंगी। तो बहुत बढ़िया, मैं आ चुका हूँ अपने एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर और एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर आने के बाद मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। यहाँ पे ध्यान से देखिए, मैंने अपने पांचों virtual space को इसके अंदर इंस्टॉल कर रखा है। अब आपको मैं सबसे पहले रिक्वायरमेंट्स बता दे रहा हूं ये काम को करने की। सबसे पहली और सबसे मेन रिक्वायरमेंट होगी आपके फ़ोन के अंदर, वो है FV file explorer. ये फाइल एक्सप्लोरर ऐसे नहीं चलता। इस फाइल एक्सप्लोरर को चलाने के लिए आपको शिजुकू की ज़रूरत होगी और पूरा जो प्रोसेस है ना, वो पूरा प्रोसेस मैंने इस वाली वीडियो के अंदर बहुत ही अच्छे से बताया है। आप लोगों को क्या करना है, इस वाली वीडियो को देखना है और FV file explorer को बहुत ही अच्छे से इंस्टॉल कर लेना है और स्टार्ट कर लेना है, ठीक है। और मेक श्योर करिएगा कि एक खास सेटिंग है उसको ज़रूर कर लें। आप लोग इसके ऊपर दबाए रखेंगे, आई बटन आएगा और जैसे ही आप लोगों ने आई बटन के ऊपर क्लिक किया ना, ये जो नोटिफिकेशन वाला सेक्शन है ये ज़रूर अलाउ कर लीजिएगा, वरना आपको प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। अब आप लोगों ने ये नोटिफिकेशन वाला सेक्शन अलाउ कर लिया, बहुत ही अच्छा। यहाँ से एक सेटिंग तो आपकी कंप्लीट हो गई है FV file explorer के लिए। अब हम लोग FV file explorer को बहुत ही अच्छे से यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब जो दूसरी चीज आपको याद रखनी है, वो दूसरी चीज क्या है, ये जो आपने parallel space को इंस्टॉल किया है ना, चाहे ये वाले हों चाहे कोई भी दूसरा parallel space हो, आपने उसको इंस्टॉल किया है ना, आपको सबसे पहले जानते हो क्या करना है, उसके अंदर अपने गेम को क्लोन कर देना है और क्लोन करने के बाद गेम को एक बार रन जरूर करना है। जैसे कि आपको मैं एग्जांपल दिखा दे रहा हूँ parallel space का, आप लोग यहाँ पे देख पाओगे कि मैंने इसके अंदर बैटल ग्राउंड को क्लोन कर रखा है, ठीक है। और बैटल ग्राउंड्स को अगर मैं यहाँ पे ऑन करता हूँ तो ऑन करते ही आप लोगों को दिखेगा कि यहाँ पे जो OBB का सेक्शन है ना वो not found यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे कि parallel space के अंदर मेरा ये PUBG या फिर बैटल ग्राउंड स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक ये स्टार्ट हो जाता है और आप लोग यहाँ पे देख पाओगे कि इस जगह पे आ गया है, बट यहाँ पे आते ही तुरंत इस टाइप का कुछ सेक्शन यहाँ पे दिखाने लगा है और बता रहा है कि भैया हमें रिसोर्स नहीं मिल पा रहा है। आइए अब हम लोग इसको रिसोर्स देते हैं, ठीक है। चलिए, आप लोग भाई किसी भी parallel space में कर रहे हो, चाहे ये वाला parallel space हो या फिर मेरा दिया हुआ कोई भी दूसरा parallel space हो या फिर किसी और की वीडियो से आप आए हो देख करके और उन्होंने आपको कोई दूसरा parallel space पकड़ा रखा है, सारे में प्रोसेस सेम रहेगा, ठीक है। ध्यान से देखिएगा क्या प्रोसेस है। अब आप लोगों ने क्या किया, गेम को रन कर दिया और गेम ने OBB की डिमांड कर दी parallel space के अंदर। अब इससे जानते हैं क्या होता है, ये जो parallel space है ना ये एक एक्स्ट्रा फोल्डर क्रिएट कर देता है आपके एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर। वो जगह कहाँ है जहाँ पे फोल्डर क्रिएट करता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आप लोग सिंपल से क्या करिएगा, ये जो फाइल एक्सप्लोरर है ना हमारा FB file explorer, इसको ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। आप लोगों ने ओपन किया, I hope so कि आप लोग इसकी वीडियो देख करके आ रहे होगे। यहाँ पे ध्यान से देखिए, ओपन एंड्रॉयड विद शिजुकू लिखा हुआ है ना, इसके ऊपर सिंपल से हम लोग क्लिक कर देंगे और क्लिक करते ही आप लोग यहाँ पे देख पाओगे मैं डाटा मीडिया OBB वाले सेक्शन में चला गया हूँ। ये सेक्शन तभी आप लोग अच्छे से एक्सेस कर पाओगे जब आपने इसको शिजुकू के साथ परमिशन दी होगी और आपके में ये ब्रिज दिख रहा होगा। तो ये ब्रिज ध्यान से देख लीजिएगा, ये ब्रिज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बगैर प्रोसेस नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये ब्रिज एक ध्यान में रखिएगा और उसके साथ साथ यहाँ पे ध्यान से देखिए ये जो शेल चल रहा है ये भी ध्यान में रखिएगा। और मैं एक प्रॉब्लम और लोगों की सॉल्व कर देता हूँ। मान लेते हैं आपने इसके ऊपर क्लिक किया, ठीक है, मान लेते हैं हम लोग बैक चले जा रहे हैं इस जगह पे, इसके ऊपर आपने क्लिक किया बट क्लिक करने के बाद कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये कंडीशन आ गई, अभी हम लोगों ने क्लिक किया बट ओपन नहीं हो रहा है। तो इसको कैसे फिक्स करेंगे, सिंपल से यहाँ पे देखिए ये नोटिफिकेशन ऑन होना चाहिए तभी ये दिखेगा, नोटिफिकेशन अगर ऑफ होगी तो ये नहीं दिखेगा। ये इस टाइप का आ रहा है ना, आपको सिंपल से इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको एग्जिट कर देना है, ठीक है। एग्जिट आपने कर दिया, अब दोबारा से इसके ऊपर क्लिक करिएगा और जैसे आप दोबारा से क्लिक करेंगे ना ये ओपन हो जाएगा बहुत ही अच्छे से, ठीक है। तो अब हम लोग आगे का प्रोसेस करना शुरू करते हैं। अब सपोज करते हैं हमारा जो पहला parallel space है वो कौन सा है, हमारा जो पहला parallel space है वो parallel space ही है, इसका नाम भी parallel space है, ठीक है। आइए अब हम लोग देखते हैं कि इसका भाई वो मेन फोल्डर कहाँ पे है जहाँ पे हम लोगों को OBB या फिर डाटा पेस्ट करना है। और ये सारा प्रोसेस आप तभी करोगे जब आपने गेम को क्लोन कर रखा हो इसके अंदर, और क्लोन करने के बाद गेम को स्टार्ट कर रखा हो और गेम ने OBB की डिमांड कर दी हो, ये सब काम तभी आपको करना है, उससे पहले नहीं करना, ठीक है। चलो अभी हम लोग इसके अंदर आ गए हैं। अब ध्यान से देखिए, जब आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर आते हो तो तीन फोल्डर आपको दिखेगा, डाटा, मीडिया, OBB। अभी आपको क्या करना है, ध्यान से एक चीज समझना है, ये जो parallel space होते हैं ना, ये अपने फोल्डर्स को किसी भी जगह बना सकते हैं। अब आप सोच रहे हो कि किसी भी जगह से क्या मतलब है। देखो 70% parallel space अपने फोल्डर्स को डाटा के अंदर बनाते हैं और कुछ ऐसे parallel space हैं जो अपने फोल्डर को मीडिया के अंदर बनाते हैं। और हो सकता है, मैंने ऐसे parallel space अभी देखे तो नहीं है, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो अपना फोल्डर OBB के अंदर बना दे, बट होते नहीं है, बट हो सकता है कि कोई हो। तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो parallel space है ना, ये जानते हो अपना फोल्डर कहाँ बनाता है, ये फोल्डर अपना बनाता है मीडिया के अंदर। यहाँ पे मैंने क्लिक किया और क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए बहुत सारे फोल्डर दिख रहे हैं, बट यहाँ पे ध्यान से देखिए आइकन भी दिख रहा होगा और इसका नाम भी आप लोग पढ़ सकते हो। ये parallel space का फोल्डर है, इसको हम लोग खोलेंगे। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए और फोल्डर आ गए। यहाँ पे ये SD card, ये आपके इंटरनल स्टोरेज को डिनोट करता है। SD card पे क्लिक किया, फिर ये पैरेलल के ऊपर क्लिक किया, जीरो के ऊपर क्लिक किया। अब इसके अंदर देखिए पूरा का पूरा एक एंड्रॉयड फोन का स्ट्रक्चर आ गया है कि नहीं, कमाल की चीज। अभी हम लोग सिंपल से एंड्रॉयड में जाएंगे, OBB के अंदर जाएंगे, यहाँ पे देखिए PUBG वाला यहाँ पे पूरा फोल्डर बना है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए ये फोल्डर खाली है। इसी जगह आपको OBB को पेस्ट करना है। आइए अब हम लोग सीखते हैं कि OBB को पेस्ट कैसे करेंगे। सिंपल से आपको क्या करना है, और ये चीज, ये जो ब्रिज है, ये ब्रिज ध्यान रखना, अगर ये ब्रिज नहीं दिखेगा इसका मतलब है कि तुम लोग कॉपी पेस्ट कुछ कर नहीं पाओगे। तो ये ब्रिज बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने उस वीडियो में भी बताया था, ठीक है। चलो मैं बैक कर ले रहा हूँ, और बैक और बैक और बैक और बैक करता हूँ। और मैं बैक करते करते अपने जो एंड्रॉयड के मेन फोल्डर है ना, इसमें आ गया, जो फ़ोन का मेरा मेन फोल्डर है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अपने OBB के फोल्डर में जाएंगे और ये PUBG वाले फोल्डर के अंदर मैं चला गया। अब यहाँ पे देखिए हमारे मेन एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर तो OBB है ना, है कि नहीं, तुम्हारे में तो होगा। अब सिंपल से क्या करना है, इसके ऊपर दबाए रखो, ठीक है। दबाए रखा तुमने, यहाँ पे ये कॉपी का सेक्शन आ रहा है, कॉपी कर लेना। और कॉपी अब कहाँ पे करोगे, याद रखो हमेशा ध्यान से एक चीज़ देखना, कॉपी टू यहाँ पे लिख के आ रहा है ना, किस जगह कॉपी करना है, एंड्रॉयड। और तुमको याद होगा ना वो parallel space का फोल्डर कहाँ था, हम लोगों ने उसे कहाँ ढूंढा था, ये मीडिया के अंदर था। Media, parallel space, SD card, parallel वाला ये वाला फोल्डर, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, फिर जीरो के ऊपर, और जीरो के ऊपर क्लिक करने के बाद इस टाइप का कुछ सेक्शन आया, एंड्रॉयड के अंदर, OBB के अंदर, PUBG के अंदर, और यहीं पे हम लोग सिंपल से कर देंगे ओके, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही मैंने ओके किया, यहाँ पे देख सकते कुछ इस टाइप का पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि भैया यहाँ पे कुछ इस टाइप की फाइल दिख रही है मुझे, क्या मैं इसको ओवरराइट कर दूं? बिल्कुल ओवरराइट करवाओ इसको। हम लोग सिंपल से क्या करेंगे, ओवरराइट, ठीक है। जैसे आप लोग ओवरराइट दबा दोगे तो ऊपर आपको नोटिफिकेशन में भी दिख जाएगा, और हो सकता है नोटिफिकेशन अगर ना दिखे तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, 2 से 4 मिनट का ये कॉपी वाला प्रोसेस 2 से 4 मिनट के अंदर कंप्लीट हो ही जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख पाओगे मेरी नोटिफिकेशन सेक्शन में कॉपी होना शुरू हो गया है। तो हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक ये कॉपी कंप्लीट हो जाता है। तो बहुत बढ़िया, हम लोगों का जो कॉपी वाला प्रोसेस था ना वो बहुत ही अच्छे से हो गया है। एक बार आइए हम लोग रीचेक कर लेते हैं कि क्या हमारा OBB सही जगह पहुंचा है या नहीं, ठीक है। सिंपल से मैं क्या कर रहा हूँ, बैक कर रहा हूँ, बैक कर रहा हूँ और बैक और बैक, और हम लोग आ चुके हैं इसी जगह पे। एक बार और मैं बैक कर ले रहा हूँ, ठीक है, ओके। अगर आप लोग कभी भी ज़्यादा बैक पे चले जाओ, जैसे कि हम लोग इस जगह पे आ गए, तो आपको हमेशा SD card देखना है। SD card के ऊपर क्लिक करिएगा और आप लोग अपने इंटरनल स्टोरेज में आ जाओगे, ठीक है। उसके बाद एंड्रॉयड और वापस से इसी जगह आप लोग पहुंच जाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं थी, वो मैं ज़्यादा बैक कर ले गया, ठीक है। हम लोग मीडिया में चले जाएंगे, पैरेलल के अंदर SD card के अंदर इस जगह पे एंड्रॉयड और OBB PUBG, और यहाँ पे देख पाओगे हमारा बहुत ही अच्छे से ये आ गया है। चलिए अभी हम लोग चेक कर लेते हैं कि क्या भाई ये वर्किंग है या नहीं है। मैं सिंपल से parallel space को ओपन कर ले रहा हूँ। तो बहुत बढ़िया, यहाँ पे हमारा parallel space ओपन हो गया। सिंपल से BGMI के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया है और अभी मैं वीडियो को कट नहीं करूंगा ताकि आप लोग भाई बिल्कुल स्टार्ट से एंड तक का प्रोसेस देख पाओ कि ये एकदम रियल है। मैंने सही में वहाँ पे पेस्ट किया है तो हमारा गेम यहाँ पे स्टार्ट होना शुरू हो गया है, ठीक है। तो मैं वेट कर रहा हूँ और यहाँ पे आप लोग देख पाओगे इस टाइप का कुछ सेक्शन आ रहा है और अब की बार वो जो ब्लैक वाला सेक्शन था वो गायब हो गया। और यहाँ पे आप देखेंगे कि ये कुछ यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। ये इस वजह से हो गई है क्योंकि इसको OBB वाला वो जो सेक्शन था ना वो मिल चुका है। हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं और वेट करने के बाद वापस से हम लोग इसी स्क्रीन के ऊपर आ गए हैं। हम लोग थोड़ा सा और वेट करेंगे, देखेंगे कि ये कितनी देर के अंदर ये चीज़ को स्टार्ट करता है। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दे रहा हूँ ताकि आप लोग भी आराम से देख पाइए। तो बहुत बढ़िया, बस इतनी ही फास्ट फॉरवर्डिंग की ज़रूरत थी। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे कि हमारा जो BGMI है ये बहुत ही अच्छा। तो सॉरी यार, मेरा फ़ोन का स्क्रीन डेस्कटॉप से कट हो गया था। आप लोग यहाँ पे देख पाओगे कि जो हमारा इंटरनल स्टोरेज था ना उसने OBB को डिटेक्ट कर लिया और हमारा गेम बहुत ही अच्छे से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। चलो अभी मैं क्या करता हूँ, सिंपल से इसको बैक कर ले रहा हूँ। ओके, यहाँ से बैक हो जाएगा मेरा फ़ोन और आप लोग देख लीजिए ये parallel space के अंदर चल रहा था, ठीक। अभी आप लोगों को क्या करना है जानते हो, मैं सबसे पहले इसको यहाँ से हटा दे रहा हूँ parallel space, क्योंकि इसके ऊपर मैंने आपको पूरा ट्यूटोरियल दे दिया है। अभी मैं क्या करूँगा, बाकी ये जो clone space, dual space, multi parallel और ये जो मल्टी स्पेस है ना, इन सारे जगहों की लोकेशन आपको एक एक करके बता दे रहा हूँ। बाकी कॉपी पेस्ट करके आप लोग वहाँ पे खुद से सब कुछ ट्रायल ले लीजिएगा, ठीक है। और किसी भी जगह पे अगर डाटा का फोल्डर ना दिखे आपको, ठीक है, सिर्फ OBB का फोल्डर दिखे, तो आप खुद से एक डाटा का फोल्डर बना दीजिएगा और वहां पे उसको पेस्ट कर दीजिएगा, that's all, और कुछ नहीं करना, ठीक। चलो तो मैं स्टार्ट करता हूँ क्लोन ऐप से। मैं सबसे पहले आपको क्लोन ऐप की लोकेशन बताता हूँ कि किस जगह पे इसका डाटा और OBB का सेक्शन होगा, ठीक है। हम लोग सिंपल से चले जाएंगे इसी के अंदर और यहाँ पे जाने के बाद इसको ओपन कर लेते हैं। अब क्लोन ऐप को आपको सबसे पहले ढूंढना पड़ेगा। सबसे पहले आप क्या कर लीजिएगा, मीडिया में एक बार चेक कर लीजिएगा और आइकन याद रखिएगा, ठीक है। क्लोन ऐप का क्या है आइकन, यहाँ पे आप देख पाएंगे इस टाइप का आइकन है, ठीक है।
आप लोगों को क्या करना है, सिंपल से यहाँ पे देखिए एक आइकन दिख रहा है, इसके ऊपर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पे 0 है, और 0 होने के बाद यहाँ पे ध्यान से देखिए कुछ फोल्डर्स दिख रहे हैं। इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे भी आपका OBB का सेक्शन हो सकता है। अब आप ऐसा सोच रहे होगे कि भाई यहाँ पे दिख तो रहा है ये फोल्डर, तो तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो कि हो सकता है, क्या पक्का नहीं है क्या? बिल्कुल यहाँ पे पक्का इसलिए नहीं है कि अगर आप लोग क्या करोगे, थोड़ा सा और बैक कर लेना, ठीक है। अगर आपको क्लोन ऐप का कोई भी फोल्डर डाटा के अंदर भी देखने को मिलता है तो हो सकता है कि उसके अंदर हो, ठीक है। तो आप लोग ये टेस्ट ले सकते हो। मैं एक बार देख ले रहा हूँ, यहाँ पे जाता हूँ और क्लोन ऐप, यहाँ पे देखिए एक फोल्डर यहाँ पे भी है ना, इसको सिंपल से ओपन करेंगे, फाइल्स और एक्सटर्नल, और यहाँ पे भी देखिए 0 नाम से वही चीज़ है, ध्यान से देख लीजिए। इसको मैंने जैसे ओपन किया इस टाइप का कुछ और सेक्शन इसके अंदर आ गया है, और यहाँ पे भी देखिए PUBG और उसके बाद फाइल्स, और यहाँ पे भी ध्यान से आप लोग देख पाओगे कि कोई भी सेक्शन यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है। आप लोगों को हो सकता है इस PUBG के अंदर ना ये हो सकता है कि ये डाटा का सेक्शन हो और वो वाला OBB का हो। तो आप लोगों को देखिए मैंने लोकेशन दिखा दी है, अब आप लोगों को तय करना है कि डाटा का कौन सा सेक्शन है, OBB का कौन सा है, ये मुझे भी अभी क्लियर नहीं है, ठीक है। बट आप लोगों को अगर डाटा या OBB का कोई भी फोल्डर देखने को ना मिले, ठीक, इसके अंदर सपोज करते हैं PUBG के अंदर, तो एक न्यू फोल्डर OBB का नाम से क्रिएट कर लीजिएगा और उसके अंदर फाइल को पेस्ट करके ट्रायल लीजिएगा कि हाँ भाई काम कर रही है या फिर नहीं कर रही है, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो मैं आप पे छोड़ सकता हूँ, ठीक। तो फिलहाल इसको मैं बैक कर ले रहा हूँ और वापस से हम लोग आ जाते हैं अपने मेन एंड्रॉयड में, ठीक। चलो अभी हम लोगों का एक ऐप हो गया है, ये क्लोन ऐप, ठीक है। अभी हम लोग ये जो ड्यूल स्पेस है इसको देखते हैं, इसका कहाँ पे सेक्शन होगा। वैसे तो सबके सेक्शन आसपास ही होते हैं। सबसे पहले आप लोग मीडिया में चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे ध्यान से देखिए ड्यूल स्पेस का एक यहाँ पे भी सेक्शन आ रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, वर्चुअल 0 और PUBG, यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं, इसके अंदर भी आप OBB paste कर सकते हैं। बट अगर काम ना करे तो एक बार ज़रा आप लोग उसके अंदर भी चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे भी क्या यहाँ पे कोई सेक्शन है उस टाइप से। यहाँ पे ध्यान से देखिए ड्यूल स्पेस का एक यहाँ पे भी सेक्शन है, इसके ऊपर मैं क्लिक कर ले रहा हूँ और यहाँ पे भी काफ़ी सारे सेक्शन दिए गए हैं। सबसे पहले मैं वर्चुअल के अंदर नहीं, SD card, ये SD card अगर दिख जाए ना इसके अंदर ज़रूर जाना, SD card Android OBB, यहाँ पे ध्यान से देख पाएंगे आप लोग कि यहाँ पे शायद OBB को पेस्ट करने की जगह है। तो आप लोगों को I hope तो कि आइडिया लग रहा होगा कि हमें इंटरनल स्टोरेज को कैसे फाइंड आउट करना है virtual space में, ठीक है। चलिए यहाँ पे भी ये मिल गया, हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले वाले की तरफ। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, इसको हटा दे रहा हूँ ताकि इन सबके फोल्डर वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ना करे, मतलब कि मुझे बार बार ढूंढना ना पड़े, ठीक है। मैंने इन दोनों को हटा दिया। अभी हमारे पास बचा है मल्टी पैरेलल और मल्टी स्पेस, ठीक है। इन दोनों को हम लोग नहीं काउंट कर रहे हैं क्योंकि parallel space के बारे में मैं बता चुका हूँ, ये parallel space सपोर्ट है खाली, ये कोई ज़रूरी चीज़ नहीं, ठीक है। तो मल्टी पैरेलल के ऊपर हम लोग चले जाएंगे और मल्टी पैरेलल को भी हम लोग ढूंढ लेते हैं किस जगह होगा। आइकन आप लोग याद रखिएगा, P का कुछ आइकन था, ठीक है।
सिंपल से मैं बैक कर लूँगा। सबसे पहले आप कहाँ चेक करोगे, मीडिया के अंदर। क्या यहाँ मल्टी पैरेलल जैसा कुछ है? तो अगर मीडिया के अंदर नहीं है फिर हम लोग डाटा के अंदर चेक कर लेते हैं। सिंपल से इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम लोग वही पी का आइकन यहाँ पे ढूंढने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अगर पी का आइकन आप लोगों को ना मिले तो आप लोग सिंपल से जो उसका नाम है ना उसको पढ़ने की कोशिश करना। ओके, मैं यहाँ पे ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, पी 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 कहाँ होगा। तो यार एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई। दरअसल जो इसका डाटा वाला फोल्डर है ना जिसके अंदर आपको OBB को पेस्ट करना होगा, वो फोल्डर मुझे कहीं मिल नहीं रहा। मैंने अपने फ़ोन के अंदर हर जगह ढूंढा, कहीं नहीं मिल रहा, बट इसका मिल गया है मुझे। आप लोग इसका वाला देख सकते हैं, ये वाला जो है हमारे पास एक लास्ट टैब बचा हुआ, ये जो मल्टी स्पेस है ना इसका मिल चुका है मुझे। इसका मैं आपको दिखा दे रहा हूँ किस जगह पे है। सिंपल से आपको इसी जगह पे जाना है, ये जो डाटा का सेक्शन है, और यहाँ पे आप देख पाओगे इसका आइकन भी यहाँ आपको दिख रहा है, ठीक है। हम लोग सिंपल से इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको बहुत सारे फोल्डर देखने को मिलेंगे। इसी के अंदर या तो SD card के अंदर आप चले जाइएगा, यहाँ पे देखिए मिल गया एंड्रॉयड, ठीक है। एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करिएगा, OBB और ये PUBG, और इसी के अंदर आप लोग अपना OBB paste कर सकते हो। बस एक का नहीं मिला, और अगर मिल जाता है मुझे तो मैं इसको टेलीग्राम ग्रुप में अपने शेयर कर दूंगा। अगर आपने मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो भाई आप लोग प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, उसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। I hope so कि आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर इस वीडियो से आपने कुछ भी सीखा है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपना एक ऑनेस्ट सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो हम लोग मिलते हैं अपनी अगली कमाल की वीडियो में।
हेलो, मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा एक और चैनल है जिसके ऊपर मैं इसी टाइप की बहुत ही कमाल की रेयर वीडियोस पोस्ट करता हूँ, तो प्लीज़ आप लोग उसको भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। उस चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट दोनों जगह मिल जाएगी।